हेलो माई लवली ओडियंस कैसे हैं आप सब आप देख रहे हैं मावरा स्टाइरी गाइस जैसा कि आप सब को पता है कि रैस्टी सीजन स्टार्ट हो चुका है तो मैं आप के लिए लाई हूँ इस सीजन के हवाले से कुछ फ्रेंसी प्रेसिस आइडिया तो चलिए देखते हैं तो फर्स्ट क्लेक्शन मैं आपको दिखा रही हूँ वो है ये स्टोन वर्ग गाउन पर इस गाउन को फैशन कभी भी ओल्ड नहीं होता ये बिल्कुल सेपरेट है गाउन और ये एक स्लिप है इसके साथ ही ये वाले स्टीप्स जों है वो अटैच के रहे हैं फुल लेंद काउन है ये और ये बहुत ही एक ब्यूटिफल पीच है ये इसका फ्रेंट है और ये इस तब बैठ है बैट तो भी फुल स्टोन वर्क हुआगा है ये देखें गाइस कितने प्यारे स्टोन्स हैं और ये बाउट कैमरा या बहुत ही नाजुक काम हुआ है और ये इसका दुपट्टा है साथ में ये दिखिए इस पे भी फुल स्टोन्स लगे हुए है और साथ में ये कुछ लेस लिखिए है इस तरह से सेकेंड क्लेक्शन देखिए गाइस ये येलो किलर में एक ब्यूटिफुल इंब्रॉट्री वादी लॉंग शिर्ट है तलस बहुत प्यारे इतने यूज़ किये हैं और बटन्स बहुत प्यारे लग रहे हैं इस पे इसका फ्रंट साइट है इस तरह से और और ये बैक साइट है बैक पे भी नीचे जो है वह एक बट्टी लगी हुई है ये देखिए इस दोबटे के साथ ये इस तरह से इस ती लुगाती है बहुत प्यारा पीस है और आई को बाजों पर भी ये बनारसी पटि लगी हुए है नीचे से दिखाती हूं मैं आपको इस पर ये थे नहीं कि पटी लगी है बनारसी अंदर बोल्डन काम हुआ है बहुत प्यारा कैस येलो कलर आलवेज इन फैशन होता है बहुत ट्रेंडी कलर है आप मेहधी में उप्टन पे कहीं पर भी इस किसम के आउटफिर्स पहन सकते हैं और किसी भी फैस्टिवल पर भी पहन सकते हैं जो थर्ड लुक में आपको दिखा रही हूँ हो है ये मेरी बनारसी साड़ी स्वे बनाया हुआ लॉंग गाउन ये देखिए काईस इसके मैंने दो पर यूज किया है इस साइड पर ब्लाइक यूज किया है और इस साइड पर कुछ पिंकिश सा कलर है परपल पिंकिश सा वो यूज किया है और ये इसके स्लीव से ये मेरे पास एक साड़ी पड़ी थी तो मैंने उसकी लॉंग शिर्ट कहले या गाउन कहले फ्रंट ओपन शिर्ट बनवा दी देखिए इसका जो फ्रंट है वो ओपन है स्लाइपी सा फ्रंट से ये कुछ इस तरह से लगती है और ये है इसका बैक साइट बैक साइट पर भी गोल्डन पटी आ रही है पूरी निच्छे तर बहुत स्मार्ट लुक आती है इसको पहन कर अगर आपके पास भी कोई ओल्ड बनारसी साड़ी है या कोई भी साड़ी है तो आप इस तरह से उसको स्टिच करवा सकते हैं गैस नेक्स कलेक्शेन जो मैं आपको अपने दिखा रही हूं फैंसी में वो है यह ब्लाग कलर का ड्रेस यह ब्लाग पिराइन फेरोजी कलर की इसके ओपर भी पर पर्टी लखे वह है और वोल्डनि यह न garbage इसके ओपर सारी लगई यह फिरोजी रंकी यह देखिए और स्टोन्स लगे हैं फिरोजी स्टोन्स यह देखिए काम बहुत प्यारा हुआ है यह देखिए फिर से एक दफ़ा यह इसका फ्रंट साइड है मैं आपको क्लोज भी दिखाती हूं इसका और साइड से यह ओपन है तो आपकी एक लुक डिफरेंट आती है यह इसकी बैक साइड इधर भी फुल मकैश का काम हुआ है और नीचे जो है वो पट्टी लगी हुई है डबल कलर पे यह देखिए काईस गोल्डन एंड फिरुजी पट्टी फ्रंट टाउन पर भी इस तरह से काम हुआ है यह स्टोन्स लगे हुए हैं आई होब काईस के आपको मेरे फैंसी प्रेसे से कुछ आइडिया मिल रहा होगा इसका कपड़ा बारीक शिफॉन है एंड गाइस लास्ट क्लेक्शन जो मैं आपको दिखा रही हूँ हो मेरा बहुत ही परसंदीदा सूट है यह देखिये ब्लैक एंड ग्रे कलर में विट स्टोन्स एंड सीक्वेंस यह देखिये इसके स्टीज इस तरह से इसके ओपर मल्टी कलर की लेस लगी हुई है और ग्रीम कलर की भी कुछ काम हुआ हुआ है और जो फ्रंट है इसका यह इस तरह से और तैच्ट कामन दाइस उसके तांग साथ और प्लैक कलर देखिये uhycz वे वे खुपर के साइट पे रे देखिए और स्टोंस जगे हुए 번is ऐसे के स्टोंस देखिए बहुत प्यारे आए इधर भी कुछ भेडय कर्छ हुआ है जो अंधर की शिर्ट है वो छोटी एंस और जोगा नहीं है वो लंबी एंस इसका फ़रंट साइड है और यह इसका बैक साइड है, बैक साइड पे भी एक मोटिव लगावा है इधर कुछ मोटे स्टोन्स लगे वे हैं और यहां पर बारीच स्टोन्स यूज़ किये वे हैं इसका बैक है, यह देखिए ग्रीन कलर का इसका दुपटा है और उस पर भी यह कुछ डिटेल वर्क हुआ हुआ है और यह बहुत प्यारा लगता है जब इसको पहना जाता है, इस तरह से भी आप देखिए कि आपको बहुत ज़दा आइडिया होगा कि यह कितना खुबसूरत लुप दे रहा है थोड़े से बैल शेट में इसके बाजू में और तुपटे में भी एक तरफ से छोटी लेस लेकी हुई है और एक तरफ यह बड़ी वाली कट वर्क वाली लेस लेकी हुई है यह एक बहुत अच्छी डिजाइनर लुप देता है जो गाउन है गाईस वो शिफॉन कपड़ा है और यह शिर्ट है अंदर की वो थोड़ा सा मोटा सा स्टाफ है लाइक थोड़ा सा बहुत जादा नहीं लेकि थोड़ा सा मोटा स्टाफ है सौरी मुझे एक्च्छल में इस कपड़े का नाम याद नहीं आ रहा अगर आप में से किसी को पता है तो प्लीज मुझे कॉमेंट किरके बताएं I hope guys आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो प्लीज थाम्स अप करें और मेरे चैनल को सब्स्राइब करें फोर मोर वीडियो और शेयर करें तिल देन नेक्स वीडियो बाइ